Namaskar dosto, कल की बात है, कल शाम को मैं गाड़ी पर आया और देखा मैंने कि जो गाड़ी की बैटरी है वो पूरी डाउन हो चुकी थी। मैंने गलती से शायद हेडलाइट का जो स्विच था मैंने उसे चालू छोड़ दिया और दिन भर गाड़ी चालू रही और उसकी बैटरी ड्रेन हो गई। शाम के टाइम जब मैंने धक्का मार के गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करी तो गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। फिर मैंने एक अल्टो की बैटरी से वायर जंप करके गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करी, तब टक टक की आवाज़ आई, तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। उसके बाद मैंने एक बोलेरो पिकअप डीजल की बैटरी से गाड़ी को स्टार्ट करने की कोशिश करी, तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। बाकी गाड़ी के सारे इंस्ट्रूमेंट चलने लग गए लेकिन गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। उसके बाद हमने कोशिश करी गाड़ी को एक स्विफ्ट डीजल से स्टार्ट करने की, उसकी बैटरी बड़ी होती है, तो तब भी गाड़ी स्टार्ट नहीं हुई। तो आज की इस वीडियो में मैं टियागो को लेके जिस किसी भी दोस्त को प्रॉब्लम आती हो कि भाई गाड़ी बहुत दिनों से मतलब रखी हुई है या बैटरी ड्रेन हो गई है या कुछ भी कारण को लेके अगर गाड़ी स्टार्ट नहीं होती है, तो इस वीडियो में मैं आपको कुछ बताने वाला हूं कि पहले आप मैकेनिक को बुलाएं, मोटा मोटा खर्चा करें, खूब सारे पैसे लुटाएं, उससे पहले थोड़ा सा ये वीडियो देख लो, लास्ट तक आपको आ, कुछ हेल्प तो मिल ही जाएगी। अगर वो सारी चीज़ें जो आपके हाथ में हैं उनसे बात नहीं बनती है तब तो फिर आपके पास मैकेनिक का ऑप्शन है ही। अभी मैं हूँ गाड़ी के अंदर और ये रही गाड़ी की चाबी। मैं गाड़ी की बैटरी को चार्ज करवा के ला चुका हूँ। अभी मैं आपको बताऊंगा आगे इस वीडियो में कि गाड़ी की बैटरी को कैसे चेक करें कि कैसे चार्ज है या डिस्चार्ज है या पूरी उतर गई है। तो फिलहाल आप देख सकते हैं पूरा करंट इसमें आ रहा है गाड़ी में और बैटरी लो रहती है तब भी कल गाड़ी कुछ देर तक तो सेल्फ लेने पे ठक ठक कर रही थी, मतलब बा, बाकी गाड़ियों की बैटरी से, लेकिन कुछ समय के बाद वो भी आवाज़ आना बिल्कुल बंद हो गई। तो अभी अगर मैं मैंने ये क्लच फुल्ली प्रेस कर दिया है, अगर आप देख पा रहे हैं तो पूरा क्लच दबा दिया है और उसके बाद मैं जैसे सेल्फ ले रहा हूँ तो गाड़ी कुछ भी रिस्पॉन्स नहीं दे रही है। ठीक है, तो अब ऐसे सिचुएशन में क्या करना है आपको उसके बारे में हम थोड़ा सा बात कर लें। तो सबसे पहले मैं आपको अपना बोनेट खोल के दिखाता हूँ। तो गाइस, आपके साथ जब भी ऐसी सिचुएशन आए कि गाड़ी आपकी डाउन हो चुकी है, ब्रेक डाउन हो चुकी है और आपकी गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही, बैटरी बता रही है बैटरी बिल्कुल ही ड्रेन हो गई है, सबसे पहले तो आप जो चीज़ आपको करनी है, आपको अपनी बैटरी चेक करनी है। अब बैटरी चेक करने के लिए आपके पास क्या ऑप्शन है कि आपको बैटरी में आपको मल्टीमीटर लगा के वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। आप टियागो में कुछ इस तरीके का ये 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 वाला जो दिख रहा है आपको, ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव है। इसमें जब आप मल्टीमीटर को टच करेंगे तो आपकी अगर बैटरी डाउन होगी तो टेन वोल्ट के आस आसपास कुछ आउटपुट दिखाएगी और अगर फुल्ली चार्ज होगी तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव के आसपास कुछ वोल्टेज दिखाएगी। तो ये टेन दिखा रही थी, फिर मैं इसे फुल्ली चार्ज करवा के ले आया और ये अभी twelve point twelve point zero nine के आसपास कुछ वोल्टेज दिखा रही है। सो, बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट तो गाड़ी में अच्छी तरीके से चल रहे हैं, जैसे कि मैं आपको अंदर चल के दिखाना चाहूँगा एक बार। अभी इस समय ए, मेरा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर पूरा चालू है, सारे फीचर्स आ रहे हैं, कैबिन की लाइट्स जल रही हैं, ब्लोवर भी चल रहा है, आप आवाज़ सुन सकते हैं, हेडलाइट्स भी जल रही हैं, ये आप देख रहे होंगे यहाँ पे आ रहा है, और गाड़ी का हॉर्न चल रहा है, सारी चीज़ें चल रही हैं। लेकिन फिर भी जब मैं फुल्ली क्लच प्रेस कर रहा हूँ और गाड़ी को ये कर रहा हूँ, सेल्फ मार रहा हूँ, तो गाड़ी सेल्फ नहीं ले रही है। तो इस चीज़ का क्या सोल्यूशन है? तो बैटरी चेक करने के बाद भी अगर आपको लगता है कि गाड़ी आपका सेल्फ नहीं ले रही है, जैसे कि आप देख सकते हैं टियागो में एक फ्यूज़ बॉक्स यहाँ पर आता है और एक अंदर की तरफ आता है। तो जो स्टार्टर के जो सारे कनेक्शंस हैं, रिले वगैरह या उसके फ्यूज़, तो वो इस वाले फ्यूज़ बॉक्स में रहते हैं। तो इस वाले फ्यूज़ बॉक्स को कुछ यहाँ पर एक दो तीन चार ऐसी क्लिप रहती है, उन्हें जब आप दबाएंगे तो ये इजीली बाहर आ जाएगा। इस तरीके से कुछ बाहर आ जाता है। इस तरीके से बाहर आने के बाद जस्ट आपको जैसा आपने निकाला है वैसे ही इसको उल्टा रखना है। लेकिन आपको फ्यूज़ के साथ छेड़खानी करने से पहले एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आप कौन सी रिले कहाँ की निकाल के लगा रहे हैं। आखिरी में आपको वैसी की वैसी वहीं पे जिस रिले को निकाल के आपने एक्सचेंज किया था उसको वैसी की वैसी ही फिक्स करना है। चाहे तो आप एक फ़ोटो खींच सकते हैं या फिर जैसा भी आपका याद रखने का तरीका है, क्योंकि एक भी रिले इधर की उधर यदि लगी तो काम तो खैर कर देगी, लेकिन आपके डैशबोर्ड में आ, आपको एरर शो करेगा, आपकी जो चेक लाइट है वो जल जाएगी, तो एक थोड़ी सी प्रॉब्लम आ सकती है। बाकी और उस उल्टा रखने के बाद आपको अंदर की तरफ इस तरीके की कुछ मार्किंग्स मिलेगी। तो मार्किंग्स मिलेगी तो ये जो मार्किंग्स है ये पर्टिकुलर टियागो की मार्किंग्स है। अगर आपकी अलग गाड़ी है तो आप उसमें देख सकते हैं कौन सा वायर कहाँ पे। तो आपको ढूंढना क्या है, आपको स्टार्टर रिले करके यहाँ पे एक रिले दिख रहा होगा, ये जो बड़े बड़े आपको दिख रहे हैं ब्लू ब्लू, इन्हें रिले बोला जाता है। और ये स्टार्टर रिले वन और स्टार्टर रिले टू करके यहाँ पर दिया हुआ है। तो इन रिलेज में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। तो आपको करना क्या है कि इस वाली रिले को निकालना है। ये मैंने रिले निकाल ली और इसे इसकी जो मार्किंग्स इसमें लिखी है इसे एक सेम दूसरी वाली रिले के साथ चेंज करना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने दूसरी रिले निकाली और उस पर भी सेम मार्किंग्स लिखी हुई है, तो उसे मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। ये मैंने स्टार्टर रिले टू की जगह पर इन्हें यहाँ से एक्सचेंज कर दिया और एक स्टार्टर रिले ये वाली है तो इसे भी मैं निकालता हूँ और इस पर जो मार्किंग्स लिखी है वो सेम मार्किंग वाली किसी दूसरी रिले को लगा के देखता हूँ। सो वो ये मैंने रिले को यहाँ से एक्सचेंज कर दिया है। ऐसा करने में हो सकता है अगर आपकी ख़राब रिले आपने यहाँ पर लगाई है दूसरी जगह जहाँ पर, तो बाकी की चीज़ें बंद हो जाएं, लेकिन आपको मेन चीज़ गाड़ी को स्टार्ट करना पहला मकसद होता है, बाकी की चीज़ें तो अपन वैसे भी सही करवा लेंगे। तो स्टार्टर रिले आपको चेंज करना है, उसके बाद आपको गाड़ी को स्टार्ट करके देखना है कि आपकी गाड़ी स्टार्ट हो रही है या नहीं, या सेल्फ ले रही है या नहीं। ले लो। सो आप अभी मैं मैंने क्लच को पूरा दबाया, एक बार चाबी निकाल के फिर से चाबी को लगा रहा हूँ ताकि करंट प्रॉपरली सप्लाई हो जाए पूरी गाड़ी में। और फिर एक बार जब मेरी मोटर, फ्यूल मोटर जो है उसने आवाज़ करना बंद कर दी, तो फिर मैंने क्लच दबा के और चाबी को घुमाने की कोशिश करी। यहाँ पर भी बात हमारी नहीं बनी है और गाड़ी हमारी सेल्फ नहीं ले रही है। उसके बाद आपको सेकंड स्टेप क्या करनी है, तो चलिए अगली स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। अगर आपकी गाड़ी इतने पर भी स्टार्ट नहीं होती है तो अगली चीज़ आपको क्या करनी है, आपके फ्यूज़ फ्यूज़ मतलब कि ये जो छोटे वाले ये जो चीज़ें दिख रही है आपको कुछ, इन्हें बोला जाता है फ्यूज़। आपको अब आपके फ्यूज़ की मार्किंग्स में, ये बीच वाली जो मार्किंग्स है, ये बड़ी वाले बड़े वाले रिलेज हैं और बीच में जो छोटे छोटे बॉक्सेस में दिख रही हैं ये फ्यूज़ हैं। तो आपको S T S O L करके बीस एम्पियर का ये जो फ्यूज़ होगा स्टार्टर सोल का, इसे आपको सर्च करना है। तो आ, देख सकते हैं first second third, first second और थर्ड, थर्ड लाइन में ऊपर से सेकंड वाला फ्यूज़ है, मीन्स ऊपर से फर्स्ट और सेकंड, सेकंड वाला ये बीस एम्पियर का जो फ्यूज़ है ट्वेंटी इस पर लिखा हुआ है और इस पर भी ट्वेंटी लिखा हुआ है। इसे हमें अपने बैकअप या फिर स्पेयर में जो मिनी फ्यूज़ पड़े हैं, आपकी गाड़ी में हमेशा स्पेयर फ्यूज़ दिए रहते हैं, आप उनका इस्तेमाल इमरजेंसी में करें और ये इसी कारण के लिए दिए रहते हैं। तो ये जो स्पेयर में आपके फ्यूज़ दिए हुए हैं इनको आप अपने बीस एम्पियर के फ्यूज़ से रिप्लेस करें, बीस एम्पियर का फ्यूज़। तो आपको यहाँ पर एक क्लिप दी हुई रहती है, इस क्लिप को निकालें, इस क्लिप को निकालें और इस क्लिप का यूज़ आप अपने फ्यूज़ को निकालने में कर सकते हैं। तो मैं ये सेकंड वाला ये जो फ्यूज़ है इसे निकाल के देखता हूँ और इस फ्यूल, वाह, इस फ्यूल में मुझे पता चला कि ये जो फ्यूज़ है, आप अगर इसे ध्यान से देखेंगे, कैमरा फोकस करेगा, अगर आप इस फ्यूज़ को ध्यान से तो बीच बीच में आपको ब्लैक पार्ट दिख रहा है, और ये ब्लैक पार्ट मतलब कि ये जो फ्यूज़ है ये फ्यूज़ हो गया है और ये अब किसी काम का नहीं है, क्योंकि ये जो दोनों तार के बीच में करंट पास हो नहीं पा रहा है, उस कारण से उसमें दिक्कत हो रही। तो मैं एक बीस एम्पियर का बैकअप वाला फ्यूज़ निकालूंगा और उसे इसकी ओरिजिनल जगह पे लगा देता हूँ। तो पुराना वाला फ्यूज़ है, देख सकते हैं आप यहाँ पर ट्वेंटी लिखा हुआ है और ये भी बीस एम्पियर का ही है। सॉरी एम्पियर नहीं, इनमें रेजिस्टेंस होती है तो इन्हें हम ओम से नापते हैं। और इसे मैं बैकअप में रख दूंगा। वैसे ही अब किसी काम का नहीं है, लेकिन मैं इसे पटक देता हूँ यहीं पे। और अब हम पहले गाड़ी स्टार्ट करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, ये मैंने लगा दी और ये क्लिप बहुत ज़्यादा काम की है, इसे अपनी जगह पर वापस ध्यान से रखना ना भूलें। और अब हम गाड़ी स्टार्ट करके देखते हैं गाड़ी स्टार्ट होती है या नहीं। सो अब मैंने पूरा क्लच दबा दिया और अब मैं सेल्फ मारता हूँ। पहले एक बार चाबी निकाल लूँगा, फिर वापस चाबी अच्छे से लगाता हूँ। और अब मैं गाड़ी में सेल्फ मारूंगा तो ये आप देख सकते हैं गाड़ी ने सेल्फ ले लिया है। एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात ये है कि हम लोगों ने गाड़ी स्टार्ट करते समय गाड़ी को पिकअप से, स्विफ्ट से, इन चीज़ों से स्टार्ट करने की कोशिश करी, तो ये दोनों को इन दोनों गाड़ियों से स्टार्ट करते समय मैंने एक चीज़ पे गौर नहीं किया कि ये दोनों डीजल कार है और ये एक पेट्रोल है। और डीजल कार्स की या डीजल गाड़ी की जो बैटरी है वो थोड़ी बड़ी होती है पेट्रोल की तुलना में, तो उनका जो पावर आउटपुट है वो ज़्यादा होता है। और उस कारण से क्या किया मैंने, फ्यूज़ को जला दिया। तो आप कभी भी अगर आपकी गाड़ी पेट्रोल है तो आप उसे डीजल कार की बैटरी से स्टार्ट करने की कोशिश ना करें। अगर वो हो जाती है तो आपकी किस्मत अच्छी है, लेकिन बहुत ज़्यादा चांसेस है कि आपका फ्यूज़ उड़ जाए। सो गाइज यहाँ पर सिंपल सी प्रॉब्लम थी, या तो आ, मेरा फ्यूज़ उड़ा था या फिर मेरी रिले ख़राब थी। तो बारी बारी से चेक करने पर मुझे पता चला कि मेरा जो फ्यूज़ है उसी में दिक्कत थी। तो आपका कोई भी इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट, स्टार्टर भी, आपकी स्टार्टर मोटर, वो भी एक इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है। मैकेनिक को बुला के गाड़ी खुलवाने से पहले, खर्चा करने से पहले आप थोड़ा सा फ्यूज़ में नज़र मार लें और जो मैंने करके देखा वो करें, और बैटरी को अप टू डेट रखना ज़रूरी है। सो, उम्मीद है आपको ये वीडियो बहुत हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपकी गाड़ी में भी दिक्कत आती है तो आप सेम टेक्निक का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी वीडियो को लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे इस चैनल को, और शेयर कर दीजिए इस वीडियो को जिनकी गाड़ी में दिक्कत है या जिन्हें इस वीडियो की ज़रूरत है। बाकी इस वाले वीडियो में इतना ही था, मिलेंगे अगले वाले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
मैं भी हूँ।